हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 7 अक्टूबर 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, किसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस RAISE_2020 शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने RAISE_2020 शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है। यह रेज शिखर सम्मेलन 5 से 9 अक्टूबर के बीच आयोजित किया जाएगा। रेज का पूर्ण रूप होता है responsible artificial intelligence for social empowerment. इस रेज शिखर सम्मेलन का आयोजन नीति आयोग के साथ मिलकर इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय कर रहा है। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, विश्व_आवास_दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह के पहले सोमवार को विश्व_आवास_दिवस मनाया जाता है तथा इस वर्ष विश्व_आवास_दिवस 5 अक्टूबर को मनाया गया। इस वर्ष विश्व_आवास_दिवस की थीम थी housing for all a better urban future. वर्ष 1985 में संयुक्त राष्ट्र ने घोषणा की कि अक्टूबर के पहले सोमवार को प्रत्येक वर्ष विश्व_आवास_दिवस मनाया जाएगा। इस हिसाब से पहला विश्व_आवास_दिवस वर्ष 1986 में मनाया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, विक्रम दोराईस्वामी किस देश में भारत के नए उच्चायुक्त बनाए गए हैं? तो हाल ही में विक्रम दोराईस्वामी को बांग्लादेश में भारत का नया उच्चायुक्त बनाया गया है। वे ढाका में रीवा गांगुली का स्थान लेंगे। विक्रम दोराईस्वामी वर्ष उन्नीस सौ बानवे बैच के आईएफएस अधिकारी हैं। बात की जाए बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका तथा वर्तमान में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, ब्रिक्स सम्मेलन 17 नवंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस देश में आयोजित होगा? तो वर्ष 2020 का ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 17 नवंबर को रूस में आयोजित किया जा रहा है। यह 12वां ब्रिक्स सम्मेलन होगा जिसकी थीम वैश्विक स्थिरता, साझा सुरक्षा तथा अभिनव विकास के लिए ब्रिक्स भागीदार होगा।
बात की जाए ब्रिक्स की तो ब्रिक्स में ब्राजील, रूस, भारत, चीन तथा दक्षिण अफ्रीका देश शामिल हैं। ब्रिक्स की स्थापना ब्रिक नाम से वर्ष 2001 में हुई थी, लेकिन वर्ष 2010 में इस संगठन में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने पर इसका नाम ब्रिक्स कर दिया गया। पहले 21 से 23 जुलाई के मध्य सेंट पीटर्सबर्ग में वर्ष 2020 के ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन होना था, लेकिन कोरोना की वजह से इसे अनिश्चित काल के लिए टाल दिया था। अब ब्रिक्स 2020 सम्मेलन का आयोजन 17 नवंबर को रूस में आयोजित किया जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 2 से 8 अक्टूबर के मध्य राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है। राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह मनाए जाने की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ चौवन से हुई थी। भारत दुनिया की सात मेगा विविधता वाले देशों में शामिल है। बात की जाए भारत में वन्य जीव की तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम वर्ष 1972 में लागू हुआ था। इसके अलावा भारत ने प्रोजेक्ट टाइगर वर्ष 1973 में शुरू किया, प्रोजेक्ट एलिफेंट वर्ष उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया, प्रोजेक्ट मगरमच्छ वर्ष 1974 में शुरू हुआ था। राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह का आयोजन राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड द्वारा किया जाता है। इसके अतिरिक्त भारतीय वन अधिनियम वर्ष 1972 में, भारतीय मत्स्य अधिनियम अठारह सौ संतानवे में पारित हुआ था। भारत ने वर्ष 2002 की कैनकन घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे, जिसके हिसाब से वह महाविविधताओं वाला देश होगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, भारतीय स्टेट बैंक ने किसको अपना नया सीएफओ नियुक्त किया है? तो हाल ही में एसबीआई ने चरणजीत सिंह को अपना नया सीएफओ यानी चीफ फाइनेंस ऑफिसर बनाया है। बात की जाए एसबीआई की तो एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। वर्तमान में एसबीआई के अध्यक्ष रजनीश कुमार हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, इस वर्ष किस क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार संयुक्त रूप से वैज्ञानिक Harvey J Alter, Michael Houghton तथा चार्ल्स एम राइस को देने की घोषणा की गई है? तो हाल ही में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार संयुक्त रूप से वैज्ञानिक हार्वे अल्टर, चार्ल्स राइस तथा माइकल हफ्टन को देने की घोषणा की गई है। इन तीनों वैज्ञानिकों ने हाल ही में हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज की है। यह hepatitis C virus liver cancer तथा सिरोसिस बीमारी का प्रमुख कारण हुआ करता था। हार्वे अल्टर तथा चार्ल्स राइस अमेरिका के वैज्ञानिक हैं, वहीं माइकल हफ्टन ब्रिटेन के वैज्ञानिक हैं।
बात की जाए हेपेटाइटिस की तो प्रत्येक वर्ष हेपेटाइटिस से सात करोड़ लोग ग्रसित होते हैं, जिनमें से चार लाख लोग हेपेटाइटिस की वजह से अपनी जान गंवा देते हैं। हेपेटाइटिस ए की खोज वर्ष 1940 में हुई थी तथा हेपेटाइटिस ए दूषित पानी की वजह से फैलता है। वहीं हेपेटाइटिस बी की खोज वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में वैज्ञानिक ब्लूमबर्ग ने की थी, जिसके लिए वैज्ञानिक ब्लूमबर्ग को वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। हेपेटाइटिस ए तथा बी की खोज के कई वर्षों बाद तक भी हेपेटाइटिस सी एक अबूझ पहेली बनी बना हुआ था, लेकिन हाल ही में वैज्ञानिक हार्वे अल्टर, चार्ल्स राइस तथा माइकल हफ्टन ने हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज की है। बात की जाए नोबेल पुरस्कार की तो नोबेल पुरस्कार शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, अर्थशास्त्र तथा चिकित्सा क्षेत्र में दिए जाते हैं। अक्टूबर माह में इनकी घोषणा की जाती है तथा इनका वितरण दिसंबर माह में किया जाता है। नोबेल पुरस्कार डायनामाइट का आविष्कार करने वाले अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत की किस सेना ने गलवान घाटी में 15 जून को शहीद हुए अपने 20 कर्मियों के सम्मान में एक स्मारक बनाया है? तो हाल ही में भारतीय थल सेना ने पूर्वी लद्दाख पोस्ट 120 के पास 15 जून को शहीद हुए अपने 20 जवानों की याद में एक स्मारक बनाया है। बात की जाए चीन के साथ भारत की गलवान घाटी में झड़प की तो 15 जून 2020 को चीनी सैनिकों के साथ भारतीय सैनिकों की एक झड़प हुई थी, जिसमें 300 सैन-, चीनी सैनिकों का जवाब भारत के 40 से 45 जवानों ने दिया था। चीनी सैनिकों ने कटीले तार के डंडे, लोहे के रॉड तथा बोल्डर का इस्तेमाल इस झड़प में किया था तथा इस झड़प में कर्नल बी संतोष बाबू सहित कुल 20 जवान भारत के शहीद हो गए थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य के उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति अनंत कुमार सुरेंद्र राय दवे का हाल ही में निधन हो गया है? तो हाल ही में गुजरात उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश अनंत कुमार सुरेंद्र राय दवे का निधन हो गया है। अनंत कुमार सुरेंद्र राय दवे का जन्म वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था तथा 2004 में वे गुजरात उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनाए गए थे।
चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला और अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न है, भारत के सबसे बड़े port developer Krishnapatnam port company limited को किसने 12,000 करोड़ रुपए में खरीद लिया है? तो हाल ही में Adani ports and special economic zone limited ने भारत के सबसे बड़े port developer Krishnapatnam port company limited को 12,000 करोड़ रुपए में खरीद लिया है। 6 अक्टूबर 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे था आपका, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम वर्ष 2009 में संसद से पारित हुआ था। इसके तहत अनुच्छेद 21 का में छियासीवें संविधान संशोधन के तहत प्राथमिक शिक्षा को मूल अधिकार बनाया गया। 1 अप्रैल 2010 को इसे जम्मू कश्मीर को छोड़कर समस्त भारत में लागू कर दिया गया था। यानी अधिनियम जो है वो पारित हुआ था वर्ष 2009 में, जबकि लागू हुआ था वर्ष 2010 में। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन था, हाल ही में महिलाओं का आदर्श वजन बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो हाल ही में महिलाओं का आदर्श वजन बढ़ाकर 55 किलोग्राम कर दिया है। सही उत्तर देने वालों में शामिल हैं आपके मुस्कान, मयंक, दीक्षा, ज्योति, नैन्सी, पूजा, सीतू सिंह, अंकिता, मानवेंद्र तथा दिलीप। सभी को बहुत बहुत बधाई। 7 अक्टूबर 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका, दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात कीजिए। यह एक रीजनिंग का प्रश्न है जिसमें आपको दी गई श्रृंखला में गलत संख्या आपको पहचाननी है। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है, प्रत्येक अक्टूबर के पहले सोमवार को विश्व आवास दिवस मनाया जाता है। इस बार विश्व आवास दिवस 5 अक्टूबर को मनाया गया। पहली बार विश्व आवास दिवस कब मनाया गया था? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं।